Class nine, good morning everyone. आज ट्वेंटी सिक्स को मैंने ना कोई वीडियो बनाया, बस होमवर्क दिया था क्वेश्चन को, वो स्कूल अर्थ में दिया था, आप लोग देखे होंगे। कल मौका नहीं मिल पाया इसलिए नहीं बना पाया। आज twenty seventh August, exercise seven point two का क्वेश्चन नंबर सेकेंड पे हम लोग आए हुए हैं आज। आपके पास ये फिगर को ध्यान से देखिए, हम क्वेश्चन लिखे नहीं है। ए बी सी एक ट्रायंगल है और A D perpendicular B C and B D equal to C D. इसका मतलब ये हुआ कि in triangle A B C, question को हम पढ़ रहे हैं, क्वेश्चन आप अपना बुक में देखिएगा, हम ऐसे ही पढ़ दे रहे हैं क्वेश्चन को। फिगर ऐसा बनाते हैं कि फिगर देख के ही पता चलता है ये क्वेश्चन क्या है। In triangle A B C A D perpendicular B C, और ऐसा ही बोल सकते हैं कि A D perpendicular bisector of B C. अगर A D perpendicular B C and B C bisected by A D, therefore B D equal to C D. और परपेंडिकुलर का मतलब ये 90, एक साइड 90 है तो दूसरा साइड भी लीनियर पेयर से 90 होगा ये। इसको आप ध्यान से देखेंगे, ये अपने मन से ही सिंपल। यहाँ पर देखिए ये दिया हुआ है और इसमें टू प्रूफ में दिया हुआ है कि ए बी और ए सी को इक्वल कीजिए। अगर बी डी और सी डी इक्वल है और ये दोनों 90 90 है तो ऑटोमेटिक है कि ये तो कॉमन दिख ही रहा है ए डी दोनों ट्रायंगल के लिए, तो ये साइड हो गया, एंगल हो गया और ये साइड से कॉन्ग्रेंट हो गया। जैसे ही दोनों ट्रायंगल ए बी डी और ए सी डी कॉन्ग्रेंट हुआ तो A B equal to A C C P C T से। क्लियर, इतना ही करना था। तो गिवन में हम लोग लिखे A D perpendicular B C, B D equal to C D, to prove A B equal to A C. Proof में आइए, in triangle A B D and in triangle A C D. A B D और ए सी डी में लिए angle one equal to angle two ninety degree each, ये गिवन था। B D equal to C D ये भी गिवन है और A D equal to A D common हो गया। Therefore triangle A B D congruent triangle A C D by S A S A S, side angle side के रूल से। 90 होने से आरएचएस नहीं लगेगा, इसमें 90 दिया हुआ है मतलब एंगल का काम कर रहा है, लेकिन हाइपोटेनस का कहीं जिक्र नहीं है, इसलिए हम लोग इसमें आरएचएस नहीं लगा सकते हैं। ये हम समझाना चाह रहे इसलिए रहे हैं कि बच्चा 90 देखते ही आरएचएस मारने की कोशिश करता है, लेकिन आप हर जगह आरएचएस मारेंगे तो आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि हाइपोटेनस इसमें डिस्कस है नहीं, इसलिए हम लोग आरएचएस नहीं लगा सकते हैं। तो B D equal to C D given, A D equal to A D common, angle A D B equal to angle A D C. तो इतना नहीं लिखने के लिए शॉर्ट में हम लोग ने क्या किया, इसको वन टू मान, मान लिया। तो angle one equal to angle two ninety degree each, therefore triangle A B D congruent triangle A C D by S A S, सास, साइड एंगल साइड।
And A B equal to A C C P C T, यही प्रूव करना था सर। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है नेक्स्ट क्लास में देंगे। एक एक को कॉन्ग्रेंसी को समझते चले जाइए। और हम लोग <clears throat> अभी जो 40 मार्क्स का एक टेस्ट होने वाला है सितंबर में, तो उसमें से ध्यान दीजिए, हो सकता है ये एक्सरसाइज दे, क्वेश्चन अगर बाहर से आएगा तो भी ठीक है, नहीं तो क्वेश्चन हम लोग बनाएंगे तो भी इसको देंगे, क्योंकि कंटिन्यू हम लोग का सिलेबस में 1 से 8 तक आना चाहिए, चैप्टर 1 से लेकर के 8 तक आना चाहिए। 8 में से 7वां नंबर हम लोग पढ़ा रहे हैं, अभी हो सकता है 8वां पढ़ाएंगे, चाहे आठ, आठ अगर नहीं पढ़ा पाएंगे टाइम तक तो क्वेश्चन को हम लोग चेंज करके दूसरा क्वेश्चन आपको देंगे। Okay, thank you.